नमस्कार दोस्तों, ultimate health and home remedies channel में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को 10 मुख्य प्रोटीन युक्त आहार जो है आप लोगों को बताऊंगा, क्योंकि 56 ग्राम प्रोटीन पुरुषों को और 45 ग्राम महिलाओं को हर रोज़ ज़रूरी होता है ये प्रोटीन। अगर ये प्रोटीन नहीं खाया जाए तो आप लोगों में बहुत सी समस्याएं जो है पैदा हो सकती हैं, जैसे कि टायर्डनेस, जिसको हम लोग थकान बोलते हैं, या हम लोग बोल सकते हैं आलसपन, जिसको हम लोग नॉर्मल भाषा में बोलते हैं, और बालों का झड़ना भी हो सकता है, मोटापा भी हो सकता है। बहुत सारी समस्याएं जो है आप लोगों को प्रोटीन की वजह से हो सकती हैं अगर आप लोग नहीं खाते हैं तो। आप आपको यह तो पता ही होगा कि हमारे शरीर को पूरे दिन में छप्पन ग्राम प्रोटीन की आवश्यकता होती है। प्रोटीन हमारे बालों के लिए, नाखूनों के लिए और अन्य शरीर भागों के लिए बहुत ज़रूरी होता है। एक अच्छा प्रोटीन आपके पेट का ख्याल रखता है ताकि आप फिट रह सकें। यदि आप बॉडी बिल्डिंग की ओर जाते हैं तो आपके लिए प्रोटीन बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। एक प्रोटीन युक्त डाइट आपके मोटापे को बहुत जल्दी कम कर देती है, जो आज ही अपनाएं यह आहार जो आपको बताए जा रहे हैं। सबसे पहला है अंडा। जो लोग अंडा नहीं खाते हैं उनके लिए बाकी भी आहार अभी जो है वो लिस्ट में है। एक पूरे अंडे के अंदर आपको 6 ग्राम प्रोटीन मिलता है। अंडे के अंदर आपको बहुत से ऐसे विटामिन और मिनरल भी मिलते हैं जो आपकी पूरे शरीर की रक्षा करते हैं, जैसे कि हड्डियों के लिए। दूसरा है सोयाबीन। 100 ग्राम सोयाबीन में आपको मिलता है 39 ग्राम प्रोटीन। तीसरे नंबर पर आता है चीज़। 100 ग्राम में आप लोगों को मिलता है 32 ग्राम प्रोटीन। अगर 100 ग्राम चीज़ आप लोग खाते हैं तो 32 ग्राम प्रोटीन जो है आप लोगों को इसमें मिल जाता है। चने की दाल के अंदर आप लोगों को मिलता है 100 ग्राम चने की दाल में आपको 25 ग्राम प्रोटीन जो है वो मिल जाता है। तो चने की दाल भी आप लोग इस्तेमाल में ले सकते हैं। तिल के अंदर, तिल के लड्डू सर्दियों में बहुत अच्छे होते हैं। यह शरीर को गर्मी के साथ साथ आपको प्रोटीन भी देते हैं। इसमें 100 ग्राम तिल में आपको 26 ग्राम प्रोटीन आस, आसानी से मिल जाता है। मूंगफली के अंदर 100 ग्राम मूंगफली के अंदर आपको 24 ग्राम प्रोटीन मिलता है। यह सर्दियों में बड़े ही पसंद के साथ खाई जाती है। मूंग की दाल 100 ग्राम मूंग की दाल में आपको मिलता है 24 ग्राम प्रोटीन। कद्दू के बीजों में 100 ग्राम कद्दू के बीजों में आप लोगों को मिलता है 30 ग्राम प्रोटीन। राजमा में 100 ग्राम राजमा में आपको मिलता है 24 ग्राम प्रोटीन। पिस्ता, यह खाने में बड़ा ही अच्छा होता है, इसमें बहुत अधिक मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है। 100 ग्राम पिस्ता में आप लोगों को मिलता है 20 ग्राम प्रोटीन। धन्यवाद।